नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है C C N P course module के अंदर। आप देख रहे हैं A two I T online channel. आज हम बात करेंगे अपनी फोर्टी फर्स्ट वीडियो के बारे में, मतलब इकतालीसवीं वीडियो के बारे में, जिसके अंदर आज हम बात करेंगे O S P F के वर्चुअल लिंक के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा, क्योंकि लास्ट लेक्चर के अंदर हमने किया था ऑफ Backbone area को कनेक्ट दूसरे ऑफ Backbone area से with the help of area zero. लेकिन अगर मेरे पास एरिया जीरो एक साइड पे रह जाए और ऑफ Backbone area दोनों एक ही साइड पे आ जाए, उस कंडीशन में मुझे क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें क्योंकि आपको सारा कॉन्सेप्ट एंड में ही समझ आएगा। और अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो मैं चलता हूं अपने जी एन एस थ्री के ऊपर। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे channel A two I T online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो ये मैंने G N S three open कर लिया है। इस जी एन एस थ्री के अंदर मैं एक डिजाइन बनाऊंगा I P addressing करके, जिसमें O S P F करेंगे। तो मैं यहां पे राउटर ले लेता हूं, तो router one, router two, router three, तो मैंने चार राउटर ले लिए। अब इन चार राउटर्स को मैं कनेक्ट कर देता हूं फास्ट ईथरनेट केबल के साथ। ठीक है जी, तो ये मेरी फास्ट ईथरनेट केबल कनेक्टेड है। अब मुझे करना क्या है इसके अंदर, मुझे पहले अपने फिजिकल नेटवर्क लेने हैं और यहाँ पे मुझे कुछ लॉजिकल नेटवर्क भी लेने पड़ेंगे। जैसे मैं यहाँ पे लूप बैक ले लेता हूँ वन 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 वन, उसके अलावा इधर एक लूप बैक ले लेता हूँ फोर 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 फोर। अब मुझे क्या करना है कि जो मेरा एरिया O S P F के अंदर लेना है वो मैं यहां से यहां ले लूंगा एरिया जीरो, मतलब Backbone area जो है वो साइड पे रखना है मुझे और दो ऑफ Backbone area को आपस में जोड़ना है। तो उसके लिए मुझे आज क्या करना पड़ेगा, वही हमारा आज का मेन कॉन्सेप्ट है। तो उससे पहले मैं एक बार अपने राउटर की सारी कोडिंग कर देता हूं, इसकी I P addressing कर देता हूं ताकि बेसिक कनेक्टिविटी मेरी पूरी हो जाए। ठीक है, तो उसके बाद हम अपने O S P F की कोडिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो आर वन से स्टार्ट कर लेते हैं। मैं लिख देता हूं यहाँ पे कि ये जो नेटवर्क है मेरा twelve zero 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 slash thirty है, ये मेरा network twenty three dot zero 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 slash thirty है, ये नेटवर्क मेरा thirty four thirty four का नेटवर्क है। मतलब मैं ये थर्टी फोर कैसे ले रहा हूँ, आ, मैं देख रहा हूँ कि ये राउटर वन और टू है तो ट्वेल्व ले लेते हैं, टू और थ्री है तो तेईस ले लेते हैं, थ्री और फोर है तो थर्टी फोर ले लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आर वन की कोडिंग स्टार्ट करते हैं। तो आर वन के ऊपर एक ही इंटरफेस है मेरा F zero by zero, F A zero by zero जो कि फिजिकल इंटरफेस है, twelve zero zero one, two five five two five five two five five two fifty two ले लेते हैं यहाँ पे और इसको कर देते हैं नो शट। उसके बाद इंटरफेस लूप बैक वन ले लेते हैं जिसमें I P addressing कर देते हैं one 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 one. This is my logical interface और ये मेरे राउटर वन की कोडिंग डन है। राउटर टू के ऊपर दो इंटरफेस हैं, एक एफ जीरो बाय जीरो है और एक एफ जीरो बाय वन है। इसको दे दिया मैंने ट्वेल्व जीरो जीरो टू और एफ जीरो बाय वन को दे दिया मैंने twenty three zero zero one. तो अगर आपकी बेसिक कोडिंग पहले अच्छे से हुई है तो ट्रबल शूटिंग करना बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। उसके बाद आर थ्री की कोडिंग स्टार्ट करते हैं। F A zero by one I P address twenty three zero zero two और F A zero by zero I P address thirty four zero zero one. तो ये हो गया हमारा। Are four पे चलते हैं। Interface F A zero slash zero I P address thirty four zero zero two interface loopback one. ये हो गया मेरा डन। अब अब यहाँ पे I P addressing कर दिया। अच्छा, आज मैंने एक एक लूप बैक लिया। अब मैं एक चीज और क्लियर करना चाहता हूं आपके साथ कि जो राउटर आईडी का कॉन्सेप्ट होता है वो कुछ ऐसे होता है कि अगर आपने कोई भी लॉजिकल इंटरफेस दिया है, लूप बैक दिया है, तो वो उसको राउटर आईडी उठाता है। अगर आपने फिजिकल इंटरफेस दिया है तो वो सिर्फ फिजिकल में से चेक करता है बड़ा आईपी एड्रेस कौन सा है। तो एक काम करते हैं, आज हम are to और आर थ्री के ऊपर भी एक लूप बैक दे देते हैं ताकि हमारे लूप बैक इंटरफेस को ही वो बना दे राउटर आईडी, तो जिससे मुझे नेबरशिप करना O S P F में इजी हो जाएगा। तो ये मैंने आर थ्री के ऊपर दे दिया और ये मैं are to के ऊपर दे देता हूँ, क्योंकि जब मैं इसके अंदर O S P F डालूंगा तो ऑटोमेटिकली ये टू डॉट टू को लूप बैक उठा लेगा, ये थ्री डॉट थ्री को उठा लेगा। क्योंकि कई बार क्या होता है, जैसे मैं आर वन से नेबर चेक करूंगा तो वो तेईस का नेबर दिखा देगा मुझे, क्योंकि तेईस उसने उठाया क्यों है, वो उठाया बड़े I P के कारण, तो इसलिए लूप बैक सबसे सेफ गेम है। ओके, तो यहां पे मैं क्या करता हूं, अब O S P F की बारी आ रही है, तो ये मैं बना रहा हूं जी area number zero, area zero इसको बोलते हैं हम Backbone area. उसके बाद यहाँ पे जो ये तेईस का नेटवर्क है, या फिर ये लूप बैक ले लेते हैं इधर, इसको बना देते हैं जी हम एरिया नंबर टू हंड्रेड। और जो इधर मेरा एरिया है, अब इस एरिया को चौंतीस को और चार चार के लूप बैक को डाल देते हैं जी एरिया नंबर थ्री हंड्रेड। अब अगर मैं इसमें O S P F करूंगा तो देखो मेरा R one loop back R three loop back तक पिंग कर जाएगा। क्यों पिंग कर जाएगा? क्योंकि यहां पे Backbone area की डायरेक्ट कनेक्टिविटी है, जबकि एरिया टू हंड्रेड थर्टी फोर के साथ या फोर फोर के रूट के साथ अपने रूट एक्सचेंज नहीं करेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं, do show I P route. तो यहां पे router O S P F one, तो ये तो सारा एरिया जीरो में ही है, तो मैं यहाँ पे zero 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 area zero की डिफॉल्ट कमांड लगा देता हूँ। अब are to पे थोड़ा ध्यान देना है, इसको हम थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं। तो are to के ऊपर हमें रूट दिख रहे हैं do show I P route में, तो जो राउटर O S P F में डालने हैं हमें, network two dot two dot two dot two zero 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 area number zero में, उसके अलावा network twelve zero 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 three area number zero में, network twenty three zero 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 three area number two hundred में। तो ये मेरा काम हो गया, मतलब ये backbone router plus A B R दोनों का काम कर रहा है, एरिया बॉर्डर राउटर। तो अगर आपने मेरी लास्ट वीडियोस नहीं देखी है तो प्लीज वो वीडियो देखें। आर थ्री के अंदर हम ट्रांसपेरेंट करते हैं इसे, और यहाँ पे लगाते हैं do show I P route और router O S P F one के अंदर लगाता हूँ मैं थ्री थ्री थ्री, इसको दे दिया जी एरिया नंबर टू हंड्रेड। उसके अलावा तेईस का जो नेटवर्क है इसको भी मुझे देना पड़ेगा एरिया नंबर टू हंड्रेड। उसके बाद लेकिन जो चौंतीस का नेटवर्क है मेरा वो मेरा आएगा एरिया नंबर थ्री हंड्रेड में, क्योंकि वो भी ऑफ Backbone area है। और बाकी लास्ट जो आर फोर है उसके ऊपर तो डिफॉल्ट एरिया थ्री हंड्रेड की हम कमांड लगा देंगे। तो इसको मैं router O S P F one network zero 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 area three hundred दे दिया। अब यहाँ पे सारी O S P F की कोडिंग हो चुकी है। अब मैं आर वन पे जाके देखो एडजेसेंसी का मैसेज भी आ गया है, और जो लूप बैक वाला मैं बोल रहा था आपको उसका भी मैं बता देता हूँ। जब हम show I P O S P F neighbour करते हैं तो लूप बैक ही हमारी नेबरशिप I D बताता है। शो I P root लगाएं, आप देखो यहाँ पे इसमें वन डायरेक्ट नेटवर्क है, टू वाला मेरा ओ से रूट आ रहा है क्योंकि सेम एरिया से आ रहा है, थ्री वाला और ट्वेंटी थ्री वाला मेरा थ्री और ट्वेंटी थ्री वाला मेरा ओ आई ए से आ रहा है, मतलब एरिया टू हंड्रेड के रूट यहाँ पे आ रहे हैं और एरिया थ्री हंड्रेड का कोई भी रूट नहीं आ रहा है यहाँ पे। आप are to पे भी लगा के देख लो to show I P route, यहाँ पे भी फोर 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 और थर्टी फोर का कोई भी रूट नहीं आ रहा because of area two hundred and area three hundred दोनों ऑफ Backbone है। उसके लिए अब मुझे क्या करना है, मुझे मेरे दोनों ए बी आर राउटर के ऊपर कॉमन एरिया के बीच में लगाना पड़ेगा वर्चुअल लिंक। तो यहां पे अगर देखा जाए एरिया जीरो और एरिया थ्री हंड्रेड के बीच में कॉमन एरिया है एरिया टू हंड्रेड। एक मेरा ए बी आर है जी राउटर नंबर टू, एक ए बी आर है मेरा router number three. Router number two की जो राउटर I D है वो है टू डॉट टू डॉट टू और राउटर थ्री की जो है वो है two dot two dot two dot sorry three dot three dot three dot three. तो मुझे इन दोनों के बीच में लगाना है जी एक वर्चुअल लिंक, मतलब are to के बीच में ये छोटा सा सर्कल एक और बना देता हूं मैं यहाँ पे कि ये मेरे ए बी आर है और एक सर्कल यहाँ पे दे देता हूं। मतलब मुझे are to are three में कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा और वो क्या एक्स्ट्रा है, that is called virtual link. तो वर्चुअल लिंक चेक करने के लिए सबसे पहला टास्क है कि are to से मुझे पिंग करना है राउटर थ्री की राउटर I D और आर थ्री से मुझे पिंग करनी है router two की router I D, because router I D must ping with each other. R two पे क्या कमांड लगाऊंगा अब मैं, are to पे जाके मुझे कमांड लगानी है जी router O S P F one area two hundred virtual link router three की राउटर आईडी, मतलब जो कॉमन एरिया है वो डालना है और वर्चुअल लिंक डालना है तीसरे जो भी राउटर थ्री की राउटर आईडी है, मतलब three dot three dot three dot three. R three के ऊपर जाके मुझे सेम यही करना है, router O S P F one area two hundred virtual link. देखिए दोनों ए बी आर के ऊपर एक दूसरे की राउटर आईडी डाल दी, तो यहां पे थोड़ी देर बाद एक मैसेज आपको रिसीव हो जाएगा कि O S P F adjacency up और O S P F का वर्चुअल लिंक क्रिएट हो चुका है। तो वर्चुअल लिंक क्रिएट हो चुका है। अब मैं दोबारा आर वन पे जाता हूं, शो I P root करूंगा तो आपको मिलेगा कि चौंतीस का रूट और चार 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 का रूट आ चुका है और सारे के सारे रूट मेरे राउटिंग टेबल में आ चुके हैं। तो अगर आपके पास दो ऑफ Backbone area आपस में भी कनेक्ट हो जाएं तो भी आप उन्हें वर्चुअल लिंक की हेल्प से कनेक्ट करवा सकते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम O S P F के और भी बहुत इंपॉर्टेंट टास्क की बात करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। Already R I P, P I G R P, static default routing की। अगर आपने अभी भी हमारा channel A two I T online subscribe नहीं किया है तो जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें। और हमने ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारी वीडियो C C N P की अपलोड कर दी हैं। इसके अलावा अगर आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जैसे Java, P H P, Python, H T M L, C S S, JavaScript और भी कोर्स करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे channel A two I T online को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।